हाय, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणक्कम, जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA, लेकर आया हूं आज एक ऐसा टॉपिक जिसकी आप सभी को सुनने की चाह है, क्योंकि मन में बड़ी जिज्ञासा है कि नई वैक्सीन आ रही है जॉनसन &जॉनसन। इंडिया में ये पांचवी वैक्सीन होगी। पहले जिन चार वैक्सीन को अप्रूवल मिल चुका है, जिसमें से तीन लग रही हैं, कोवैक्सीन, कोविशील्ड और स्पुतनिक, चौथा मिला था मॉडर्ना को जो अभी तक नहीं आई है। पांचवी वैक्सीन जिसको मिल गया है वो है जॉनसन &जॉनसन की वैक्सीन, सिंगल डोज वैक्सीन। सबसे बड़ा एडवांटेज इस वैक्सीन का सिर्फ एक ही है, ये सिंगल डोज वैक्सीन है, नंबर वन, ठीक है। लेकिन आज मैं पूरी बात बताऊंगा इस वैक्सीन के बारे में कि क्या साइड इफेक्ट हैं, क्या इफेक्ट है, कितनी एफिकेसी है, किसको नहीं लगवानी चाहिए और क्या प्रॉब्लम है और क्या एडवांटेज है। एडवांटेज सिर्फ एक ही है सबसे बड़ा कि ये सिंगल डोज वैक्सीन है, नंबर वन। दूसरी चीज़, ये सेम वैक्सीन है जैसे कि हमारी एस्ट्राजेनेका भी वैक्सीन है, उसी, अ, adeno base, adeno virus base, vector base vaccine है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है उस वैक्सीन में इसमें, नंबर टू। नंबर थ्री, अब आते हैं इसके, अ, एफिकेसी के ऊपर। ये क्लेम करते हैं जी हमारी एफिकेसी जो एसिम्टोमेटिक इन्फेक्शन को या माइल्ड इन्फेक्शन को रोकने में छियासठ परसेंट है, सीवियर इन्फेक्शन को रोकने में छिहत्तर परसेंट है और, अ, क्रिटिकल और उसको रोकने में छिहत्तर परसेंट है और, अ, जो, अ, हॉस्पिटलाइजेशन को रोकने में हंड्रेड परसेंट है। ये थोड़ा सा मुझे वैसे लोचा समझ नहीं आता कि सीरियस और क्रिटिकल को रोकने में छिहत्तर परसेंट, हॉस्पिटल जाने में हंड्रेड परसेंट, ऐसा कैसे हो सकता है? जो सीरियस होगा तो फिर वो हॉस्पिटल जाएगा ही जाएगा, तो दोनों में इतना डिफरेंस क्यों बताया जा रहा है कई जगहों पे? तो मुझे, अ, थोड़ा सा इनमें कन्फ्यूज़न रहता है कि आखिर ये <laughs> माजरा क्या है। अ, मल्ली माजरा नहीं, चंडीगढ़ वाला। तो, अ, ये माजरा ये है। और, अ, कुल मिला के एफिकेसी ऑलमोस्ट आप मान के चले जितनी कोविशील्ड की एफिकेसी ऑलमोस्ट सेम है, इनकी कोई ज़्यादा फर्क नहीं है क्योंकि वैक्सीन भी ऑलमोस्ट सेम है। और, अ, अब आते हैं, अ, साइड इफ़ेक्ट के ऊपर। और इसका जो टेम्परेचर है, ये अगर आप इसको फ्रिज में रखो तो ये चार, चार पाँच महीने तक ख़राब नहीं होगी। अगर माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पर रखो तो दो साल तक ख़राब नहीं होगी, ठीक है। तो और अब आते हैं इसके, मैं आऊँगा कि इसके, अ, वो क्या है, साइड इफ़ेक्ट क्या है। साइड इफ़ेक्ट जो है, देखो एक साइड इफ़ेक्ट तो और किसको नहीं लगवानी चाहिए, उसको नहीं लगवानी है जिसको सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हैं, उनको नहीं लगवानी चाहिए। अब वैक्सीन से सीवियर एलर्जिक रिएक्शन तो बाद में पता चलते हैं कि जब आप लगवाते हो, अदरवाइज साइड इफेक्ट ज़्यादातर साइड इफेक्ट वही होते हैं जो सबको हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन कोई इसके साइड इफेक्ट अलग है जिसकी वजह से इसका अगर आप याद करें तो इसको रोक भी दिया गया था, यूएस में इसका, अ, लगाना बंद कर दिया गया था, पॉज कर दिया गया था। ये हुआ था तेरह अप्रैल को दो हज़ार इक्कीस में, अ, जो वहाँ के सीडीसी और एफडीए ने इसको बंद कर दिया था। उसका रीज़न था इसका एक मेजर साइड इफेक्ट। मैं छोटे साइड इफेक्ट तो बाद में बताऊंगा जो नॉर्मली हर वैक्सीन के साथ होते हैं, उसको बता के कोई फ़ायदा नहीं है। इसका जो मेजर साइड इफेक्ट था वो क्लॉटिंग से रिलेटेड ही था, जैसे कि एस्ट्राजेनेका का भी था, लेकिन इसके साइड इफेक्ट थे कि, अ, T T S, thrombo, thrombosis with thrombocytopenic syndrome, मतलब लो प्लेटलेट, प्लेटलेट का कम हो जाना और क्लॉटिंग हो जाना, चाहे वो ब्रेन में हो जाए कहीं भी हो जाए। तो ये पाया जा रहा था और ये पाया गया था, अ, यंग फीमेल में, जो अठारह साल से अब पैंतालीस साल के बीच की फीमेल थी, उनको यंग ही बोलते हैं। वैसे उम्र का, अ, लेडीज़ की उम्र पूछनी नहीं चाहिए, दो चार साल ऊपर नीचे हो सकती है, इवन दस साल तक भी हो सकती है, उसमें कोई ऐसा नहीं है।
तो कुल मिला के तो इसको रोक दिया गया, लेकिन फिर ये पाया गया कि जी बहुत कम केसेस हैं, रेयर है, इतने लाखों में से कुछ चंद केसेस आए हैं, तो इसलिए इसको अलाउ कर दो। तेईस अप्रैल को फिर इसको लागू कर दिया गया लगाने के लिए। तो ये हो गया एक साइड इफेक्ट इसका जो पाया गया था। हालाँकि वो यही बोलते हैं कि इतने कम साइड इफेक्ट हैं तो उसकी वजह से वैक्सीन को नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि इसका एडवांटेज आता है। तो रिस्क बेनिफिट रेशो एक देखा जाता है। उसके अलावा जो इसके साइड इफेक्ट हैं, एक गुलियन बारे सिंड्रोम है जो भी देखा जा रहा है इन एडिनो वायरस जो वैक्सीन है, इन कोविशील्ड के साथ भी देखा गया, थोड़ा बहुत बहुत रेयर है, हालाँकि मिलियंस में से चंद लोगों में से हुआ। तो जीबी सिंड्रोम होता है, मैं उसके बारे में अलग से वीडियो बनाऊंगा। गुलियन बारे सिंड्रोम होता है कि आपका नर्वस सिस्टम पर असर पड़ जाता है, पैरालिसिस हो सकती है, सारे हाथ पैर काम करने बंद कर सकते हैं और कई बार जानलेवा भी साबित हो सकती है। ये कि अलग इम्यून सिस्टम, न्यूरोलॉजिकल सिस्टम से रिलेटेड डिजीज़ है गुलियन बारे सिंड्रोम, ठीक है, जिसको हम कहते हैं जीबी सिंड्रोम। जीबी रोड नहीं <laughs> सालो माँ का ना की सागे चाइना की, पता नहीं क्या क्या मुंह से निकलता है। तो ये कुल मिला के जीबी सिंड्रोम नाम की बीमारी है। और और क्या बीमारियां पाई गई हैं जिसकी वजह से अब ये बताया जा रहा है कि यूएस ने बोला है कि आप इन बीमारियों को भी अपने लेवल में शामिल करें, जो आप लिख रहे हैं आपको इनको भी शामिल करना पड़ा क्योंकि ये रिस्क देखे जा रहे हैं आपकी वैक्सीन के साथ। उसमें दो जो मेजर साइड इफेक्ट हैं वो है टिनिटस यानी कानों में घंटियाँ बजना और गिडीनेस चक्कर आना, ठीक है। तो ये साइड इफेक्ट भी पाए गए हैं। तो उन्होंने बोला जी आप अपने साइड इफेक्ट में इसको भी शामिल करें तब आगे बढ़ें, तो ये भी शायद उनको शामिल करना पड़ेगा। और एक मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर, मतलब कि जब औरतों को माहवारी होती है उसके पास पाया जा रहा था, लेकिन पाया गया इससे कोई संबंध नहीं है इस वैक्सीन का, वो वैसे ही है, अपने आप हो रहा है जिसको हो रहा है, वैक्सीन से कोई लेना देना। वैक्सीन से जो लेना देना था उस साइड इफेक्ट पे ये चार साइड इफेक्ट जो मैं आपको बता रहा हूँ, दो तो मेजर साइड इफेक्ट है, दो माइनर ये कि चक्कर आना और कानों में घंटियाँ बजना। अब इसके बारे में आगे और वो होगी कि कितने दिनों में ठीक हो जाते हैं ये साइड इफेक्ट, तो ये थोड़ा सा और टाइम लेगा अभी। लेकिन जो माइनर साइड इफेक्ट है वो वैसे ही है, जैसे बाजू में दर्द होना, थकान हो गया, सिर दर्द हो गया, फीवर हो गया, पेट में दर्द हो गया, वॉमिटिंग हो गई, ये छोटे मोटे साइड इफेक्ट या रैशेज हो गए, ये छोटे मोटे साइड इफेक्ट वैसे ही हैं जैसे बाकी साइड इफेक्ट हैं। तो अब करें क्या, क्या इसको लगवाएँ? देखो मैं आपको पहली बात बताऊँ, अब जो ये सवाल पूछ रहे हो कि इसको लगवाएं या ना लगवाएं, अभी आने तो दो। अभी प्रॉब्लम क्या हो रही है, जो मॉडर्ना के साथ भी प्रॉब्लम है और जो जॉनसन &जॉनसन के साथ भी प्रॉब्लम हो सकती है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम इन वैक्सीन के साथ जो बाहर से आ रही हैं, बड़े अपने आप को तुर्रम खान बन के, उनके साथ प्रॉब्लम प्रॉब्लम जो सबसे बड़ी है वो इंडेमनिटी इंश्योरेंस की। यानी कि वो चाहते हैं कि हमें इंश्योरेंस कवर दे दिया जाए कि हमारे खिलाफ कोई केस ना करे अगर कोई साइड इफेक्ट हो जाए। और जबकि हमने अपनी वैक्सीन जो इतनी यहाँ पर बनी है और जो लग रही है उनके खिलाफ ऐसा कोई भी हमने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है कि इनके साइड इफेक्ट को के साथ हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, वो आप झेलो। तो यहाँ पे यही हाल है हमारे यहाँ कि जो भी साइड इफेक्ट होगा वो अपने आप झेलो, हमारा सरकार का इससे कोई लेना देना। लेकिन मॉडर्ना वैक्सीन ने इंडेमनिटी इंश्योरेंस मांगा था अभी तक, इसलिए वो आई नहीं है। और इसके साथ क्या होगा, जॉनसन जॉनसन के साथ क्या ये भी मांगेगी कुछ इस तरह का, पता नहीं। तो ये सितंबर से पहले तो आने से रही, अक्टूबर भी लग सकता है। मुझे तो ऐसा लगता है कि जल्दी नहीं आएगा, और मुझे ऐसा भी नहीं लगता कोई बहुत ज़्यादा चमत्कार हो जाएगा इस वैक्सीन को आने से। और वैसे भी दो से चार पाँच करोड़ वैक्सीन इसकी हर महीने शायद आएंगी, पर मुझे ऐसा लगता नहीं कि कोई ये बहुत चमत्कारिक वैक्सीन साबित होगी या बहुत लोग इसको इस वजह से लगवाएंगे कि सिंगल डोज वैक्सीन है। वो हमारे यहाँ लोग एफिकेसी और सेफ्टी ज़्यादा देखते हैं, ना कि सिंगल डोज। नो डाउट एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, लेकिन अगर लोगों के मन में अब क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, हालांकि मुझे मालूम है जब ये वैक्सीन आएगी तो मेरे पास कितने सवाल आएंगे, क्योंकि अभी भी कोविशील्ड और स्पुतनिक में से मेरे से रोज़ पूछा जाता है कि स्पुतनिक लगवाएं, कोविशील्ड लगवाएं, स्पुतनिक, इसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो कुल मिला के Johnson &Johnson के मैंने बता दिया कि एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, एफिकेसी कितनी है। एफिकेसी ऑलमोस्ट वैसी है जितनी कोविशील्ड या एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन की है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ठीक है। सिर्फ एक ही एडवांटेज है, सिंगल डोज वैक्सीन है। साइड इफेक्ट भी इसके कुछ ऐसे हैं जिसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगते रहे हैं Johnson & Johnson की वैक्सीन के ऊपर। तो आ, कुल मिला के एक मिक्स्ड रिव्यू है मेरी तरफ से। मैं इसको दूंगा कितने स्टार <laughs> कि आर के तरह से, कमाल खान की तरह से मैं भी एक, लोग पिक्चर का रिव्यू करते हैं, हम वैक्सीन का रिव्यू करेंगे, और की सानू की, और बड़े लोग वड्डी गल्लां। <laughs> पर हमारे डॉक्टर के पास और क्या है, मैं पिक्चर का रिव्यू भी कर सकता हूँ, मेरे से अच्छा रिव्यू कोई नहीं कर पाएगा अगर मैं पिक्चरों का, फिल्मों का रिव्यू करना शुरू कर दूँ, लेकिन वो मेरा काम नहीं है, वो मस्ती में कभी कर सकता हूँ, लेकिन हाँ वैक्सीन का रिव्यू मेरे से अच्छा कोई नहीं बता पाएगा। और मुझे ऐसा लगता है इसको मिलते हैं पाँच में से सिर्फ ढाई स्टार। अब मेरे पे केस ना कर देना, ढाई स्टार दे दिया, बस तीन ले ले भाई, तू जितने मर्जी ले ले, स्टार का क्या है, यहाँ तो भरे पड़े हैं स्टार, सब बैठे हुए बेकार। इस कोविड ने सारे स्टारों को कर दिया स्टार बन गए बेकार। अब यूट्यूब ने बना दिया उनको आम आदमी को स्टार, ठीक है। अब मैं अपनी तारीफ़ क्या करूं। <laughs> तो चलो मैं सिर्फ इतना ही बोलूँगा कि आप जाइए वैक्सीन लगवाइए, क्योंकि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, और क्योंकि सीरियस डिजीज और डेथ को रोकती है वैक्सीन, इसलिए जाइए और लगवाइए। मैं हूं आपका अपना DR NAVNEET KALRA, फिर लेकर आऊँगा इसी तरह से अच्छे अच्छे टॉपिक। अगर अच्छा लगा प्लीज़ सब्सक्राइब my YouTube channel, मैं लेकर आता रहूँगा ऐसे ही कुछ और नए नए रिव्यूज़। Bye, thank you.